हेलो दोस्तो वेलकम बैक टू आवर सीसी एनपी कोर्स मड्यूल आज हम लेक्चर नमबर 23 के बारे में बात करेंगे जिसमें हम जानेंगे EIGRP की बैकेंड प्रोसेस क्या होती है कैसे एक नेबर दूसरे नेबर के साथ मिलता है स्टेटिक नेबर्शिप और डायनमिक नेबर्शिप में क्या डिफरेंस है तो बने रही है हमारे चैनल A2IT Online के साथ और इस वीडियो को end तक देखें माइनम इस राजीव कुमार तो हमारे पास अल्रेडी लास्ट वीडियो का डिजाइन बना पड़ा है इस वीडियो के अंदर हम डिसकस करेंगे राउटिंग टेबल के अंदर रूट बनते कैसे है क्योंकि बैकेंड प्रोसेस का पता होना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है तो हम आज कमांड यूज करेंगे डीबग आईपी पैकेट और डीबग आईपी ईईजी आरपी इसी के अंदर हम डिसकस करेंगे कि अगर आप डायनमिक नेबरशिप को स्टैक्टिक में चेंज करना चाहते हैं तो हमें क्या करना चाहिए तो आईए हम स्टार्ट करते हैं अपने डिजाइन के साथ इस वीडियो को लाइक करें लेटेस्ट टेकनिकल वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल A2IT Online को सब्सक्राइब करें बेल आइकन को दबाना ना भूलें तो मैं R1 के उपर जाता हूँ पहले मैं एक बार शो आईपी रूट लगा लेता हूँ यह चेक करने के लिए कि कहीं मैंने डिजाइन में कुछ चेंजिस तो नहीं किये तो बिल्कुल हमारे यहां पर रूट आ रहे हैं और अब मैं यहां पर डिरेक्टली कोई टाइम वेस्ट ना करते हुए आपको डीबग आईपी पैकेट की प्रिमांड की तो यह जल्दी स्टार्ट हो जाएगी तो मैं आपको थोड़ा सा बताना चाहता हूँ यह जी आरपी का हेलो और होल टाइमर रिप से बिलकुल अलग है रिप के अंदर जो अपडेट थर्टी सेकेंड में आती थी इसमें पान सेकेंड में आती है तो जैसे ही मैं एंटर करूंगा मेरे लूप बैक की अपडेट और मेरे 12 वाले नेटवर्क की अपडेट जल्दी से स्टार्ट हो जाएगी तो आप देख सकते हैं डीबग आईपी पैकेट में बड़ी जल्दी से प्रोसेस हो रहा है और आप देख रहे हैं यहां पर टाइम आ रहा है लिखके 26 21 035 उसमें सोर्स शो हो रहा है 12 002 और डेस्टिनेशन आ रहा है मेरा 224 0010 और यह जो अपडेट है मेरी ठीक है इसको मैं थोड़ी देर के लिए अंडीबग और कर देता हूं ताकि रुक जाए तो हम थोड़ा सा इसको अच्छे से जान सकते हैं पढ़ सकते हैं क्योंकि आगे चलके आपने ट्रबल शूटिंग कर अगर और सोर्स मेरा 12002 नहीं करता था सीधा ब्राड़कास्ट करता था वर्जन टू करता था हमारा मली कास्ट तो सोर्स 111111 आ रहा है मेरे लूप बैक का और साथ में लोकल इंटरफेस की बात कर रहा है अब आप देख रहे होंगे यहां पे लोकल वर्ड लिखा हुआ है और एक एफ जीरो बाई जीरो तो यह मैं बताना चाहता हूं जो अपना इंटरफेस होता है जैसे मालो इस राउट जो अपडेट आ रही है चब्विस पच्चिस पे आ रही है चब्विस तीस पे आ रही है चब्विस चॉन्टिस पे आ रही है चब्विस उन्तालिस पे आ रही है मतलो इसमें चार से पांच सेकेंड का टाइम आ रहा है क्यों आ रहा है कि पांच सेकेंड का इसमें हेलो होता है ठीक है तो पांच सेकंड बखी आप हेलो और होल्ड को घटा या बढ़ा भी सकते हो यह आपके उपर डिपेंड है यह हमने नेक्स्ट वीडियों के अंदर करना है इसके इलावा अगर आप चाहते हो कि मुझे डायनमिक नेबर्शिप नहीं करनी मुझे इसको अपना स्टै आप चाहो तो डीबग ईजी आरफी नेबर कर सकते हो नेबर के बाद हमें एस नंबर लगाना होता है और साथ में डीबग ऑई एईजी आरपी नेबर लगाना होता है 12002 जो भी मेरा नेबर होगा यह specific मैं 12002 के लिए लगा रहा हूं लेकिन अभी इजी आरफी की अपडेट आप देख रहे हो क्योंकि एक ही नेबर है मेरा तो यहां पर अपडेशन नहीं आई यह कह रहा है कि अगर आप डीबगिंग करना चाहते हो तो फॉस्ट एनेबल करो आई-पी आई-इजी-आ-पी रूट-इवेंट्स तो डीबग आई-पी इए-ई-जी-आ-पी के साथ हम यहाँ पर इसकी नोटिफिकेशन को और इवेंट्स को हम डाल देते हैं अब कोई भी नोटिफिकेशन अगर आनी हुई क्योंकि अभी तक हम पर कोई notification नहीं आ रही तो सारी की सारी update आपकी debug IP packet के अंदर आई है क्योंकि अभी तक हम ने authentication भी नहीं लगाई अभी तक हम ने कोई और भी processes के अंदर यूज नहीं किया तो अभी सिर्फ और सिर्फ यह simple routing है तो मैं स्टेटिक नेबर्शिप कैसे करते हैं आप देखिए राउटर यह जी आर्पी वन नेबर अब नेबर में मैं लगाऊंगा 12 002 और कोस्चिन मार्क मुझे यह भी शो करना है नेबर में कि मैं इंटरफेस कौन सा यूज कर रहा हूं तो इंटरफेस है मेरा एफ जीरो बाए जी से क्योंकि 5 और 15 सेकेंड का टाइम होता है आप देखो मेरे रूट उड़ चुके हैं यहां से क्योंकि रिप के अंदर क्या था सिंगल साइड से भी नेबर लगा सकते हो इसके अंदर आपको दोनों साइड से नेबर लगाने पड़ेंगे ठीक है अब डीबगिंग भी आप पैकेट आ रहे हैं लेकिन यहां पर आपको राउटिंग टेबल में रूट नहीं आ रहा है तो इसको सॉल्व करने के लिए हम क्या कर सकते हैं यहां पर हम दूसरे राउटर आट टू को अप्रोच करेंगे और यहां पर जाके राउटर ईए जी आर पी वन में जाके नेबर 2012-001 फासट इस टरनेट जीरो बाई जीरो कनफिगर करेंगे जैसे यह कनमफिगर करेंगे धा मैंने आपको मेसेज आ जाएगा यहां पर की निव एडसेंसी अप पर आगी तो आप यहां आर वन पर भी देख सकते हैं एडशेंसी हो चुकी है और शो आईप्रा गाओं अब ध्यान से नोटिस करना हो से अब डीबगिंग ओपन हो चुकी है और आप देख सकते हैं 12 001 का नेबर 12 002 और 12 002 का नेबर 12 001 मतलब अब हमने जो अपडेट डायनेमिक ली सेकंड के बाद हो रही थी उसको हमने स्टैटिक नेबर शिप में चेंज कर दिये अगर आप इसको हटाना चाहते हो तो दोनों साइड पर जाके नो नेबर 12 002 और आट टू के उपर जाके नो नेबर 12 001 कर दो एक चीज़ नो करने से पहले बताना चाहता हूं गुडबाई र इस वीडियो के अंदर इतना ही बने रही हमारे चैनल एटू आइटी ऑनलाइन के साथ अगली वीडियो के अंदर हम और भी यह जी आर्पी की डिटेल डिस्क्रिप्शन के अंदर बात करेंगे थैंक्यू सो माइच इस वीडियो को लाइक करें लेटेस्ट टेकनिकल वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल एटू आइटी ऑनलाइन को सब्सक्राइब करें बेल आइकन को दबाना ना भूलें